Welcome to class number 18। आज से हम लोग एडवर्ब के ग्रामर रूल्स को देखना शुरू करेंगे। तो अगेन इसके भी जितने इंपॉर्टेंट रूल्स हैं, लगभग 20 के आसपास हैं, उनको कवर करेंगे। इसके बाद जो बचे हुए अपने पार्ट ऑफ स्पीच है उनको कवर करना है। फिर एक्टिव पैसिव है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, जंबल सेंटेंसेस है, बाकी वाला जो अपना पोर्शन है कॉम्प्रहेंशन से रिलेटेड उसको उसके बाद देखेंगे। तो एडवर्ब्स में अगर रूल्स की बात करें तो uh, सबसे पहले तो जो कंपैरेटिव डिग्री वगैरह चलती है ना, उसकी पहले भी बात कर चुके थे कि कंपैरेटिव डिग्री एडजेक्टिव में भी होती है और एडवर्ब में भी होती है, तो उनसे कुछ कॉमन चीज़ें निकल के आती है, पहले उन पर बात कर लेते हैं। तो पहला रूल ये है कि मच ना, ये जो मच वर्ड है is used before past participles and adjective और एडवर्ब ऑफ कंपैरेटिव डिग्री। अगर पास्ट पार्टिसिपल हो, जब टेंसेस वगैरह देखे थे तब ये सारी चीज़ें देखी थी, पास्ट पार्टिसिपल कैसे बनाना है, प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है और वो सारी चीज़ें। तो मच का प्रयोग हमें करना होता है पास्ट पार्टिसिपल या फिर एडजेक्टिव एडवर्ब के कंपैरेटिव डिग्री के पहले। जैसे एग्जांपल को देखें, I was very surprised at hearing the news, या फिर I was much surprised at hearing the news. तो यहाँ पे पास्ट पार्टिसिपल, ये सरप्राइज का पास्ट पार्टिसिपल बनेगा सरप्राइज्ड। अगर पास्ट पार्टिसिपल है तो उसके पहले मच का प्रयोग हम लोग को करना होता है। तो यहाँ पे वेरी जो है इसको हम लोग प्रिफर नहीं करेंगे। करेक्ट यूसेज यूसेज वाइज जो होगा सरप्राइज्ड के पहले वो मच, ये वाला सही हो जाएगा कि I was much surprised at hearing the news. इस सरप्राइज्ड पास्ट पार्टिसिपल की वजह से यहाँ पे मच लगाना पड़ रहा है। इसी का दूसरा सब पार्ट कि वेरी का प्रयोग फिर हम लोग कब करेंगे, तो very is used before the present participle. Past participle है तो उसके पहले मच, प्रेजेंट पार्टिसिपल है तो उसके पहले वेरी, और adjective and adverb of positive degree. तो मेन पास्ट और पास्ट प्रेजेंट और पास्ट पार्टिसिपल, इनमें कई बार कंफ्यूजन रहता है। तो पास्ट पार्टिसिपल है तो मच, प्रेजेंट पार्टिसिपल है तो उसके पहले very. The news is much surprising या फिर the news is very surprising. तो सरप्राइजिंग यहाँ पर प्रेजेंट पार्टिसिपल है, इसलिए इसके पहले मच का प्रयोग सही नहीं है। करेक्ट होगा यहाँ पे कि आप सरप्राइजिंग के पहले यहाँ पे वेरी लगाएं। अब ये वाला सेंटेंस हो जाएगा सही। तो छोटा सा ग्रामेटिकल यहाँ पे आ, आ, कह सकते हैं कि पोर्शन है यहाँ पे, जहाँ थोड़ा सा हमें टेंस को भी ध्यान में रखना है और पार्टिसिपल क्या होता है, positive degree, comparative degree, superlative degree, वो सारी चीज़ें। तो मच और वेरी कई बार इंटरचेंजेबली यूज़ कर लेते हैं, लेकिन हमेशा आगे से हम लोग कॉशन रखेंगे कि अगर पास्ट पार्टिसिपल है तो उसके पहले मच, अगर प्रेजेंट पार्टिसिपल है तो उसके पहले very. Next rule number two, much too ना, ये वाला इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी जस्ट सीजीएल के पिछले वाला जो पेपर हुआ था प्री वाला, उसमें इस पर सवाल पूछा गया था मच टू पे। तो much too is followed by unpleasant adjective, whereas too much too much is followed by noun. ना ये थोड़ा सा इनमें अंतर करना अपने लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि फौरी तौर पर पढ़ेंगे तो एक जैसा मीनिंग वो दे रहे होते हैं, लेकिन फर्क है। मच टू is followed by unpleasant adjective. Unpleasant adjective कुछ भी होगा तो उसके पहले हम लोग मच टू लगाएंगे और टू मच के बाद आएगा नाउन। इसको थोड़ा सा एग्जाम्पल से देख लो, है ना। तो एक तो ये हो गया कि मच टू अगर आप ले रहे हो तो उसके बाद अनप्लेजेंट एडजेक्टिव आएगा, अगर टू मच आप लगा रहे हो तो उसके बाद फिर यहाँ पे नाउन आएगा। ये थोड़ा सा इन दोनों के बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए। एग्जाम्पल को देख लेते हैं। His failure is too much painful for me, या फिर his failure is much too painful for me. तो यहाँ पे इस पेनफुल को देखो, पेनफुल क्या हो गया आपका अनप्लेजेंट एडजेक्टिव, तो इसके पहले मच टू का प्रयोग करेंगे। तो टू मच यहाँ पे सही नहीं है, करेक्ट होगा यहाँ पे, करेक्ट यूसेज इसका होगा यहाँ पे मच टू, इस तरह से। दूसरा एग्जाम्पल देखें, his wife's rude behaviour gives him much too pain, या फिर his wife's rude behaviour gives him too much pain. अब यहाँ पे पेन जो है वो नाउन की तरह आ रहा है, तो इसके पहले हम लोग मच टू का प्रयोग नहीं करेंगे, टू मच का प्रयोग करेंगे, इसलिए यहाँ पे इसकी वजह से ये गलत है और ये वाला सेंटेंस नीचे वाला बिल्कुल सही है। तो इन दोनों में मच है ना, पहली चीज़ तो ये समझना है कि मच टू से सेंटेंस बनता है, तो ऐसा ना हो कि आप देखो उसको एरर मार के चले आओ, टू मच तो पड़ा हुआ रहता है, मच टू से भी सेंटेंसेस बनते हैं। मच टू कब और टू मच कब, तो मच टू जब यहाँ पे अनप्लेजेंट एडजेक्टिव है तब यहाँ पे आप मच टू का प्रयोग करेंगे, और जब यहाँ पे एक नाउन आ रहा है तो उसके पहले आप टू मच का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि जस्ट इस पे सवाल पूछे जा रहे हैं, अभी रिसेंट में आया था तो ये पता होना चाहिए। फिर क्वाइट एंड ऑल, इन दो वर्ड्स की अगर बात करें, quite and all are not use together, इन्हें सेंटेंसेस में जनरली हमें साथ में यूज नहीं करना होता है। जैसे he is quite all right, या फिर ही इज क्वाइट राइट, या फिर ही इज ऑल राइट। तो क्वाइट और ऑल दोनों को हमें साथ में कभी भी नहीं यूज करते हैं, इसलिए पहला वाला जो सेंटेंस है ये गलत है, क्योंकि दोनों का आपने यहाँ पे यूज कर लिया साथ में। इस सेंटेंस को लिख सकते थे ही इज क्वाइट राइट, तब ये सही हो जाता, या फिर ही इज ऑल राइट, तब भी ये सही हो जाता। तो क्वाइट और ऑल को हमें साथ में नहीं रखना एक ही सेंटेंस में। Next rule number four, if both the auxiliary verb and main verb, तो अगर ऑक्सिलरी वर्ब और main verb come in a sentence, एक ही सेंटेंस में आ रहे हैं, कई कई सारे सेंटेंसेस में इनफैक्ट होते ही हैं ये, तो द एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी, अब यहाँ पे बात हो रही है अगर adverb of frequency is put between the auxiliary verb and main verb, तो अगर कोई सेंटेंस है जहाँ पे अपना ऑक्सिलरी वर्ब या हेल्पिंग वर्ब भी आ रहा है, मेन वर्ब भी आ रहा है, और जो एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी यहाँ पर आ रहा है, तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी को दोनों के बीच में रखेंगे। If only main verb is there in the sentence then it is put before the main verb. तो ये तो कॉमन स्ट्रक्चर हो जाएगा, वर्ब के पहले वो एडवर्ब लग जाएगा। लेकिन अगर हेल्पिंग वर्ब भी है, मेन वर्ब भी है और एडजेक्टिव ऑफ फ्रिक्वेंसी भी है, तो एडजेक्टिव ऑफ फ्रिक्वेंसी को हम दोनों के बीच में रखना पसंद करेंगे। एग्जाम्पल देखते हैं इसके।
I seldom have gone there, तो ये सेल्डम जो है ये होता है एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी। और भी ऐसे बहुत सारे वर्ड्स होते हैं जो बेसिक वाली क्लास में मैं डिस्कस कर चुका था। फिर I have seldom gone there, तो यहाँ पे गॉन और हैव, हैव हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है, गॉन जो है वो मेन वर्ब है, सेल्डम यहाँ पे आपका एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी है। तो रूल के हिसाब से ये जो एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी है ये इन दोनों के बीच में आना चाहिए, इसलिए ये वाला सेंटेंस सही नहीं है। दूसरा सेंटेंस अगर देखें, I have seldom gone there, अब यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब आ गया, बीच में एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी आ गया और यहाँ पे मेन वर्ब आ गया, ये सेंटेंस हो गया सही। दूसरा एग्जाम्पल देखें, Mrunal goes usually to shop every Saturday, या फिर Mrunal usually goes to shop every Saturday, है ना। तो यहाँ पे यूजुअली, यूजुअली जो है वो है अपना यहाँ पे एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी। तो इसे अब कहाँ पे पुट करें, तो देखा था गोज यूजुअली, तो अगर यहाँ पे मेन वर्ब अपना आ रहा है तो उसके पहले होना चाहिए ना कि उसके बाद में, इसलिए ये वाला सेंटेंस सही नहीं है। मृणाल यूजुअली गोज टू, अब यहाँ पे हेल्पिंग आपका एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी आ गया, उसके बाद आपका मेन वर्ब आ गया, तो ये वाला सेंटेंस हो गया बिल्कुल सही। रूल नंबर फाइव, टू ना, T double O too, too means more than required, किसी चीज़ की बहुतायत है, जरूरत से ज़्यादा है, तो हम लोग टू का प्रयोग वहाँ पे करते हैं। अब ये स्ट्रक्चर देखो यहाँ पे फर्क पड़ रहा है, टू मच, मच टू, वहाँ पे भी टू डबल टू आ रहा है, लेकिन ये यहाँ पे अलोन है, है ना, too. And it is used with unpleasant adjective, too good, इस तरह का, उसके साथ प्लेजेंट जो एडजेक्टिव है वो कभी भी हम लोग नहीं लगाते हैं, वो सरकाजम कहलाएगा कि आप ताना कस रहे हो। तो हमेशा जब भी टू का प्रयोग करेंगे तो उसके बाद अनप्लेजेंट एडजेक्टिव आना चाहिए। So we can not use too glad, too happy ना, टू प्लेजेंट, ये ग्लैड, हैप्पी, प्लेजेंट क्या है, ये आपके पॉजिटिव, आपके जो है प्लेजेंट एडजेक्टिव हो जाएंगे, तो ये नहीं आने चाहिए। I am too glad to meet you ना, कहना ये चाह रहे हैं कि आपसे मिलके बहुत खुशी हुई, लेकिन अगर इस सेंटेंस को देखें I am too glad to meet you ना, तो बहुत खुशी नहीं हो रही है यहाँ पर। यहाँ पे ये बत, ये एक सरकाजम हो जाएगा कि यार मिलके बुरा लग रहा है, लेकिन कह रहे हैं उसको कि चलो यार तुमसे मिलके अच्छा लगा, ऐसा करके कुछ ना। तो टू ग्लैड, कभी भी टू के साथ यहाँ पे पॉजिटिव आपका जो प्लेजेंट एडजेक्टिव हो कभी भी प्रयोग नहीं किया जाता है, तो इसकी वजह से यहाँ पे ये गलत है। सही कैसे बना सकते हैं, I am very glad to meet you, कि आपसे मिलके मुझे बहुत खुशी हो रही है, इस तरह से। अब ये हो गया सही ना। तो टू की बजाय वेरी का प्रयोग करेंगे जब भी यहाँ पे एक प्लेजेंट, एक अच्छा पॉजिटिव, अच्छा सा लगने वाला यहाँ पे एडजेक्टिव आएगा। तो फिर टू टू, अगेन ये एक स्ट्रक्चर बनेगा। इस तरह के स्ट्रक्चर को किस तरह से प्रयोग में करते हैं, इसका अभी जब सीजीएल का पेपर सॉल्व कर रहे थे इसी साल का 2021 वाला प्री का पेपर, तो उसमें इस पर बेस सवाल पूछा हुआ था। ये वाला जो स्ट्रक्चर है it can take pleasant adjective, है ना, इसके साथ प्लेजेंट एडजेक्टिव आ सकता है। तो नॉर्मली केवल टू डबल टू हो, टू टी डबल ओ हो तो उसके साथ प्लेजेंट एडजेक्टिव नहीं लेंगे, लेकिन अगर इस तरह के स्ट्रक्चर में लिखें तब हम उसे ले सकते हैं। तो सेंटेंस देखते हैं इसका, Shivangi is too intelligent to be cheated. तो इस सेंटेंस का मतलब होता है कि वो इतनी इंटेलिजेंट है कि उसे कोई चीट नहीं कर सकता। तो टू इंटेलिजेंट, अब टू के बाद यहाँ पे तो प्लेजेंट एडजेक्टिव आ रहा है, लेकिन फिर यहाँ पे टू भी आ रहा है, तो ये दोनों एक स्ट्रक्चर ऐसा बनाते हैं जब हम यहाँ पे पॉजिटिव या प्लेजेंट एडजेक्टिव पुट कर सकते हैं। Next rule number six, sentence which is based on, again ये वाला स्ट्रक्चर ऊपर बात करी थी, we can not place replace to with so that. इस पर एरर बनता है कि ये जो टू के साथ टू हम लोग लगाते हैं, इस बाद वाले टू को हटा के उसके जगह सो that या ऐसा कुछ दूसरा यहाँ पे कनेक्टर्स यूज कर लेते हैं, तो वो एरर बना देता है। जैसे he is too weak so that he can not walk, कि वो इतना कमजोर है कि वो चल नहीं सकता है अभी। तो यहाँ पे टू के साथ यहाँ पे टू, इस तरह का स्ट्रक्चर बनता है, तो ये वाला सेंटेंस जो है वो सही नहीं है। करेक्ट कैसे बना सकते हैं, he is too weak to talk to walk, correct हो गया, इस तरह का स्ट्रक्चर बन सकता है। या फिर he is so weak that he can not walk, ये वाला लिखने का तरीका भी सही है। तो जो सेंटेंस लिख रहे हैं, जो भी सेंटेंस लिखा हुआ है उसका मीनिंग बिल्कुल सही से कन्वे होना चाहिए, तो ये बात होती है इसमें। तो स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है। अब इसके पीछे बहुत ज़्यादा ग्रामर के पीछे भागने की जरूरत नहीं होती, सिंपल अगर स्ट्रक्चर देख लें बस कि टू और टू का आ रहा है तो इस तरह से लिखा जाएगा, ये दोनों हमेशा पेयर जैसे बनाते हैं, तो इसके जगह आखिरी वाले टू की जगह हम कुछ और रिप्लेस नहीं कर सकते जस्ट। तो ये जो एग्जाम्पल्स हैं इनको थोड़ा सा एक दो बार और रिवाइज कर लोगे तो ये चीज़ें याद रहने लग जाएंगी। Next rule number seven, rather और फेयरली, इन दोनों के बीच में कंपैरिजन। कई बार इसको इंटरचेंजेबली लोग यूज़ कर लेते हैं, जबकि दोनों का स्ट्रक्चर लिखने का बहुत अलग होता है। तो आर्टिकल, फिर फेयरली, फिर एडजेक्टिव और नाउन। जब भी फेयरली आप यूज़ करोगे तो ये वाला स्ट्रक्चर फॉलो होगा, रैदर का प्रयोग करोगे तो ये वाला स्ट्रक्चर फॉलो होगा। तो रैदर के बाद यहाँ पे आर्टिकल आता है, जबकि फेयरली के पहले यहाँ पे आर्टिकल आ रहा होता है। इसको एग्जाम्पल से देखो, अ फेयरली गुड बुक, कि एक काफ़ी अच्छी किताब, तो अ ठीक है आपका आर्टिकल आ गया, फेयरली वर्ड आ गया, एडजेक्टिव आपका यहाँ पे आ गया, बुक यहाँ पे नाउन आ गया, तो ये वाला सेंटेंस सही है। रैदर के साथ अगर कोई चीज सेंटेंस बनाएंगे तो रैदर अ डिफिकल्ट प्रॉब्लम, ये काफी जो है डिफिकल्ट प्रॉब्लम, तो यहाँ पे रैदर अ डिफिकल्ट प्रॉब्लम, इसको अगर इस तरह से बना देते अ रैदर डिफिकल्ट प्रॉब्लम तो वो गलत हो जाता है। तो ये वाला स्ट्रक्चर सही है। तो ये ग्रामेटिकल बहुत इसमें इसमें मतलब कोई ग्रामर तो इसको बहुत डीप नहीं कहेंगे, बेसिकली सेंटेंस को लिखने के ये स्ट्रक्चर्स हैं, तो ये स्ट्रक्चर अपने को पता होना चाहिए जो कि इस पोर्शन से डील करते हैं। Next rule number eight, there are some differences between fairly and rather. तो उनके बीच में थोड़ा सा डिफरेंस है, ऊपर के जो दो सेंटेंसेस थे उसको भी पढ़ के अलग हल्का सा मीनिंग आ रहा था। Fairly is use with positive degree, positive degree के साथ हम लोग फेयरली यूज करते हैं। Rather is use with positive, positive के साथ तो यूज कर ही सकते हैं, और कंपेरेटिव डिग्री के साथ भी रैदर का हम लोग प्रयोग करते हैं, ना कि फेयरली का। दूसरा, fairly is not used, is is not followed by too.
Fairly के बाद टू का प्रयोग मतलब बहुत ज़्यादा जब हमें कोई चीज़ बतानी होती है उसके बारे में तो टू, ये वाला एक्स्ट्रा वाला टू, इसका प्रयोग नहीं करते हैं। In such sentences rather is used. तो ये थोड़ा सा एक बेसिक डिस्टिंक्शन हो गया रैदर और फेयरली के अंदर के बीच में। तो फेयरली टू गुड या फिर rather too good, fairly too good कि ये काफ़ी अच्छा है, तो यहाँ पे फेयरली के बाद टू ये प्रयोग जो है वो सही नहीं है। यूसेज वाइज अगर देखें तो रैदर टू गुड, अब ये सही हो जाएगा। Fairly is not followed by to, rather can be is followed by to. तो रैदर के बाद टू का प्रयोग करेंगे, फेयरली के बाद टू का प्रयोग नहीं करेंगे। Next rule number nine, enough, है ना, इनफ वर्ड। अगेन कुछ स्पेशल वर्ड्स हैं जिनके बारे में, जिनसे एसोसिएटेड बहुत सारी चीज़ें होती हैं, रूल्स होते हैं। तो enough when used as an adverb is preceded by a positive degree adjective और एडवर्ब। एग्जाम्पल से इसको देखो, she is greater enough to pardon you, यहाँ पे इस, इस वाले इनफ को देखना है। फिर she is great enough to pardon you, pardon you, pardon का मतलब होता है माफ कर देना। तो she is greater enough, अब जो आपका इनफ है उसके पहले it should be preceded, मतलब उसके पहले क्या आना चाहिए, पॉजिटिव डिग्री ऑफ एडवर्ब या एडजेक्टिव। तो ग्रेटर तो आपका कंपैरेटिव डिग्री है, इसलिए ये सही नहीं है। करेक्ट यूसेज बनेगा ग्रेट इनफ, है ना, ग्रेट क्या है, पॉजिटिव डिग्री, तो अब ये करेक्ट है। Next rule number ten, else, again special word, else is followed by but. Else के बाद बट आता है, जो भी सेंटेंस के स्ट्रक्चर्स बनेंगे। Rather other are followed by than. तो अगेन इसको एग्जांपल से आप देखो, it is nothing else than sheer foolishness. तो एल्स के साथ यहाँ पे आपने यहाँ पे यूज किया then को। इसी सेंटेंस को देखें, it is nothing else but sheer foolishness, तो यहाँ पे एल्स के बाद आ रहा है बट। ये वाला सेंटेंस स्ट्रक्चर जो है वो सही है, पहला गलत है, दूसरा यहाँ पे सही है। एल्स के बाद बट का प्रयोग किया जाता है, रैदर और अदर के बाद then का प्रयोग किया जाता है। तो Sheetal has no other alternative but to work hard. अब यहाँ पे नो अदर, अदर की बात हो रही तो यहाँ पे बट का प्रयोग सही नहीं है। इस वाले सेंटेंस को सही करके लिखना होगा तो लिखेंगे Sheetal has no other alternative than to work hard. Other के साथ यहाँ पे यूज में आता है हमेशा then. वापस इस, इस वाले पोर्शन को देखें, एल्स अगर लिखा है सेंटेंस में तो उसके बाद बट वाला स्ट्रक्चर फॉलो होगा, रैदर और अदर है तो उसके बाद फिर हम लोग then का स्ट्रक्चर फॉलो करते हैं। ये कुछ स्पेशल सेंटेंसेस या फिर कह सकते हैं स्ट्रक्चर्स इस तरह के होते हैं लिखने के, चीज़ें अपने बात को रखने के, लिख के बताने के, जो हमें फॉलो करने होते हैं। अब चूंकि इस पे बेस एरर हर साल लगभग लगभग कहीं ना कहीं दिख ही जाते हैं, तो थोड़ा सा एक बार रूल आपको पता चल जाएगा, उससे आप इंट्रोड्यूस हो गए, कुछ आपने यहाँ पे एग्जाम्पल्स देख लिए। आगे चल के जब आप प्रैक्टिस करेंगे या फिर जो प्रीवियस ईयर पेपर हम लोग डेली सॉल्व करते हैं उसको आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें कनेक्ट होने लगेंगी। दूसरा, जब भी कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ते हैं, English हो, Maths हो, जो भी चीज़ हो, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि बस एक बार में आपने पढ़ लिया और आपको सब कुछ याद रह जाने वाला है। बीच बीच में चीज़ों को रिवाइज करना पड़ता है, उससे रिलेटेड और क्वेश्चंस देखने पड़ते हैं, तब जाके वो चीज़ अपने कह सकते हैं कि हैबिट में आती है, अपना हंच डेवलप होता है। ठीक है, तो आ, कुछ स्पेशल वर्ड्स हैं। अब चूंकि बहुत सारे वर्ड होते हैं, उनसे जुड़े बहुत सारे स्ट्रक्चर्स होते हैं, कोई एक डेफिनेट रूल तो है नहीं कि Maths जैसा हो कि बस एक ही रूल हर जगह लगा सकते हैं और वो बिल्कुल सिमिलर आंसर दे। लैंग्वेज है, लैंग्वेज को लिखने के तरीके होते हैं, बहुत सारी चीज़ों में जो है वो एक्सेप्शंस भी इसमें दिखने को मिलते हैं, इसलिए ट्रिकी हो जाता है ये चीज़। तो इसको पढ़, पढ़ने का सबसे सही तरीका है एक बार इस तरह से आप इसे देख लो, रूल से आप इंट्रोड्यूस हो गए, इससे एसोसिएटेड आपने एग्जाम्पल्स देख लिए, इसको टाइम टू टाइम आपको रिवाइज करना है। वीकेंड के दो दिन आपको पूरे पूरे मिलते हैं, आप वहाँ पे इसे आराम पूरी तरह से रिवाइज कीजिए और इससे जुड़े जो क्वेश्चंस बुक में आपको और देखने को मिले वो आप सॉल्व करो, और जो प्रीवियस ईयर में जो प्रैक्टिस के दौरान सॉल्व करते हैं हम लोग, उसमें तो आपको करना ही है।